तो इसके लिए कैसे अब भी देखो ज्यांजे हमारे पास मेटल और लिगेंड जब जुएन होता है तो लिगेंड में एक डोनर एक्टम होता है अगर वो डोनर एक्टम ऐस सच अपने पुजीशन पर रहे और नया लिगेंड आकर उस जगह लग जाए मतलों उसके साथ हो जाए किसी वे से तब हमारे पास जो रियक्शन होगी वह सब्सिटूशन रियक्शन तो होई है लिगेंड तो नया आ गया लेकिन हैं वह ज्यादा बंडस में नहीं है हमारे पास आज दो इक्जामपल हैं जिसको जिसमें हम उब्सर्फ करेंगे कि मेटल लिगेंड बॉंड एक्चुल में डिसोसियेट भी नहीं हुआ और नया लिगेंड आकर सब्सिटूट हो गया तो अभी वह से पहली एक्जामपल कौ से वाया ऑक्सीजन हमारा कार्बोनेड कोबाल्ट के साथ बॉंड बनाता है तो हमने डोनर एटम को एक साइड रखना है साथ में जो बाक्की का लिक कंपम मॉलिक्यूल है उसे इसे साब से मोल्ड कर लेना है नेक्स्ट हमने क्या कि इसमें एक्ट टैक कर वाया तू एच ठाले यह क्या था सर्ट अब यह हम्हारे पास क्या है वाटर सब्सट्प्यूशन होई लेकिन यह कैसे फाइय छोगा कि के यह हमारे पास जो औ्क्सिजन है वह कारबोनेड यो है या नहीं इसके लिए हमने क्या किया आइसो टोपिकली लेबल कर दिया अब आप आइसो टोपिकली अगर लेबल करना चाहते हो तो आपके पास दोनों option अवेलेबल हैं यह तो आप अपने carbonate में जो oxygen हैं उनको isotopically label कर दो या फिर आपने जो system से बाहर water add किया है उसकी oxygen को isotopically label कर दो तो हमारे पास resultant क्या होगा अगर यह oxygen यह वाली oxygen वहां जाकर water के मतलब water जब लगा है हमारे पास यह doubt clarify करने कि अगर हमारा water ने ox water attach हुआ है यह सिरफ h attach हुआ है तो उसके लिए अगर हमने इसको isotopically label कर दिया तो हमारे पास क्या situation होगी यहां पर क्या होना चाहिए था अगर यह water attach होता system के अंदर तो हमारा isotop यहां होना चाहिए था लेकिन वह तो अभी भी इससे correct कर ले ना हमारे पास h2o18 नेक्स्ट क्या है second आप option कैसे use कर सकते हो यहां अपने कार्बोनेट आयन को isotopically label कर दो अभी आप फिर से normal water add करो और acidic medium प्रोवाइड करो आपके observe करोगे कि आपका isotopic label कार्बोनेट आयन का oxygen है वो system के अंदर still आपको observe होगा और हमारे जो h positive है वो system से बाहर से आके लग जाएंगे तो आप दोनों तरीकों से अपने water को अवेलिब चेक कर सकते हो कि यहां पर substitution reaction performed हुई है without breaking metal ligand bond तो इसके लिए mechanism study करेंगे सबसे पहले mechanism ज्यादा difficult नहीं है बड़ स्टिल थोड़ा साथ tedious है सबसे पहले आप क्या करोगे आपने अपने system में जैसे बाकी के लिगेंड इनर्ट हैं वो system से बाहर नहीं जाने वाले तो इसका मतलब आप उन्हें एक साइड पर कर लोगे और next आपका जो carbonate iron है आप उसे कैसे mention करोगे extend करोगे क्योंकि हमने बार बार इसी पर focus करना है कि metal और ligand का bond break नहीं हुआ तो उसी तरह से expand करके लिखना पड़ेगा तो हमारे पास carbonate iron होता है उसकी जो arrangement होती है वो इसी तरह से होती है तब आपने सबसे पहले आप क्या करोगे h positive का attack करवाओगे तो अभी जब आप h positive का अब्सक्राइबल है inoxygen के पास क्योंकि negative charge है तो यहां पर inoxygen के पास electron density अवेलेबल है तो यह क्या करेंगी इस h positive को क्या कर लेंगी abstract कर लेंगी तो अभी हमारे पास क्या हुआ o h हो गया और दूसरी साइड हमारे पास फिर से double bond o 2 positive है अभी next क्या हुआ next यह है कि हमारे पा कर लो one three hydride shift जब भी आप किसी भी ligand को shift करते हो चाहे आप यहां से methyl shift कर रहे होते तो आप लिखते कौन सी position पर actual में वह atom है और आप उसे कहां लेके जाना जा रहे हो वह atom count करोगे कई बार लेबल का तरिका अलग अलग होता है कई बार उसे one two bond shift भी कह दते हैं पर वह bond shift होत इसे जिस जहां पर वह original था उसको one देना होता है one two three तो हमारे पास क्या होगी one three hydride shift क्योंकि H positive यह hydrogen shift भी बोल सकते हो तो firstly हमारे पास क्या होगा H को आपके इस oxygen के पास label कर दिया क्योंकि यह तीनों भी carbonate के पार्टी है तो यह hydrogen यहां पर भी जा सकते हैं तो यह hydrogen जब यहां पर जाएगी तो यहां पर unstability हो जाएगी क्यों हो जाएगी क्योंकि oxygen के कितने bond होगे एक दो तीन जब भी oxygen के दो से जादा bond होते हैं तो oxygen पर चार्ज ड्वल्प हो जाता है positive तो इसका मतलब अपनी stability को और जब भी electro negative atom पर positive charge recite करेगा वो unstability cause करता है इसका मतलब यह hydrogen यह hydrogen दुबारा से चला जाए अगर यह चला गया तो यह फिर से यह आ जागा फिर तो नया product नहीं मिला इसका मतलब अभी arrangement क यह bond है यह cleave करेगा इस bond में जो दो electron हैं वो किसको दिये जाएंगे oxygen को दिये जाएंगे और हमारे पास OH दुबारा से आके OH लग जाएगा और carbon dioxide system से evolve हो जाएगी और यह वाला step हमारा slow step होगा carbon dioxide का system से जाना हमारा slow step होगा क्योंकि अगर आपको rate determining step judge करना हो तो आप यहां catalyze discuss किया था कि equilibrium कभी भी आपका rate determining step नहीं होता तो चाहिए यहां first word mention हो या ना हो यह rate के लिए कोई favorable factor नहीं है तो यहां पर rate contribution किसकी वज़े से आएगी इसकी वज़े से अभी जो next step होगा वो भी कैसा होगा दुबारा से जब s positive second h positive भी तो attach करने क्योंकि water दिखाने जब h positive second attach करोगे तो वह भी फासली और equilibrium की इसका मतलब सिरफ यह वाला step होगा हमारा rate determining step क्योंकि यहां पर ही सिरफ single headed arrow है बाकी सारी reaction में हमारे पास क्या है double headed arrow that means equilibrium चल रहा है वह dynamic nature का है इसलिए rate determining step किसके भी आपर होगा हमारा जो hydroxyl group में से हमारा जो carbon dioxide का evolve होना हमारा rate determining step होगा यह रहा है हमारी first reaction second reaction में अभी आप यहां से देखो यह example यहां से cobalt NH35 Cl NO2 cobalt NH35 NO2 Cl negative यह तो simple substitution reaction हो गया इसमें तो हम अपने आप जज कर पा रहे हैं कि chlorine पहले था अभी nitro आ गया तो यहां से तो कोई भी ऐसा नहीं होगा substitution हुआ है और metallic bond भी ऐसा लग रहा है कि cleave हो गया है लेकिन इसमें जो हमने यह example हमने किसली consider की है क्लोरो directly nitro complex में change नहीं होता वो यह order follow करता है chloro सबसे पहले aqua में change होता है aqua complex बनता है अभी aqua complex का मतलब oxygen introduced हो गया अभी oxygen और nitro group में भी oxygen है तो यहां से यहां तक जो reaction हो रही है वो हो रही है substitution reaction without cleavage of metal ligand bond तो अगर आपको examiner example यह वाली देता है और बोलता है कि substitution reaction perform करो without cleavage of metal ligand bond तो आप यह mechanism पहले बताओगे कि chloro aqua में change होगा अभी aqua से लेके नाइट्रो तक जो reaction चल रही है उसके pathway में हमारा oxygen cleave नहीं करेगा तो सबसे पहले अगर हम reaction को observe करें पहले chloro यह हमारा overall reaction है तो आप इसे अपनी book में mention कर लेना overall reaction यही रहेगा सबसे पहला step क्या हो गया यह mechanism study करते हैं सबसे पहला step क्या है chloro का echo में change होना तो वह तो हमने hydrolysis reaction पढ़ रख किया तो हम easily कर लेंगे hydrolysis reaction perform करोगे तो hydrolysis reaction में water आजाएगा chlorine leaf कर जाएगा next step से start होगा हमारा substitution reaction जो हमने without cleavage of metal ligand bond करना है तो अभी हमारे पास next क्या हुआ जो हमारे पास water था यहां पर water plus oh next step क्या करोगे यहां पर equilibrium establish हुआ है कि अगर h positive add हो जाए तो हमें दुबारा से water मिल जाएगा यहां दूसरा backward forward step क्या करेंगे कि oh में से अगर h leave कर जाए तब हमारे पास यह situation होगी तो अभी हमारे पास एक equation तो हमारी यह होगी next है हमने नाइट्रो ग्रूप एंटर्ड्यूस करना है तो नाइट्रो ग्रूप के लिए जो preferable electrophile कहां से generate करोगे नाइट्रस acid से लेकिन नाइट्रस acid की problem क्या है यह stable form नहीं होती हमेशा सीट्टू में prepare होती है इसलिए हम prefer क्या करते है कि नाइट्रिक acid लेते हैं उसे नाइट्रस में change करते हैं फिर उसकी जो अलग form में चाहिए उसमें convert करते हैं तो यहाँ पर भी सेम है है एक्ट्रू नाइट्रस acid लिया उसे यह cleavage important है तो यह joining आप ऐसे करोगे तो आपको final product ऐसे मिलेगा जैसे शायद आपने reactions बढ़ी हो और गैनिक में भी organometallics में कि जब हम metallic cycle form करते हैं तो उसके लिए थोड़ा सा arrangement करने पड़ती है कार्बन के bonds की उसी तरह से यहां पर भी आगर आपको desired product चाहिए तो थोड़ा सा range करना पड़ेगा और यहां पर नाइट्रोजन का एक double bond इसके साथ NO2 negative यानिक इसकी जो बाकी की species है उसके साथ इसका dotted दिखाना शरू कर दोगे तो हमारे पास जो resultant compound है फिर से हमारे nitrous acid प्रपेर हो जाएगा और ONO ग्रूप arrange हो जाएगा अभी ONO कौन सा ligand होता है ambidentate, ambidentate का मतलब इसके पास दो donor sites available होती है at a time यह एक के साथ attach होता है तो हमारे पास ambidentate ligand ONO मतलब nitrito O बोलते हैं अभी यह क्या है nitrogen के through attach कर देगा rearrangement जिसे हम बोलते है rearrangement होगी तो इस वज़े से हमारे पास क्या होगा कोबाल्ट NO2 तो nitrogen के through attach हो जाएगा तो हमारे लिए basic जो हमारी reaction हो रही है वो यहां तक हो रही है nitrito O तक यहां पर देखो यहां से चलकर यहां तक हमारा जो bond है oxygen का वो cleave नहीं हुआ अगर direct product यहां पर nitrogen का देखोगे तो ऐसा लगेगा कि cleave हो गया क्योंकि nitrogen पहले यहां पर oxygen था अभी यहां पर nitrogen है तो यहां तक हमारे पास जो इतने steps perform हुए हैं वहां होई है substitution reaction without cleavage metal ligand bond that's all about this topic अभी हमारे पास जो second topic है वह कौन है ligand displacement mechanism और mechanism of substitution reaction तो यह mechanism काफी easy है क्योंकि हमने octahedral की case में reaction की है लेकिन कई बार examiner आपको specific यही पूछता है कि various possible mechanism of substitution reaction उसने ना आपको यह possible किया है कि आपने octahedral के लिए पूछा गया है ना आपको square planer के लिए पूछा गया है जस्ट आपको सरफ mechanism पूछे गया है कि जो पॉसिबल हो सकते है substitution reactions में तो और कुछ नहीं होगा just question को attempt करने का जो format है वो थोड़ा सा वेरी कर जाएगा सबसे पहले आप क्या बताओगे mechanism of reaction is the sequence of elementary reaction involved in a reaction जो हमारे पास mechanism होता है वो कैसे introduce होता है कि आप reactant to product देखो उसे बनाने में हमने कितने elementary steps कि हैं वो basically होता है हमारा mechanism the substitution reaction of complex takes flow takes place through either of the following mechanism अभी हमने कोई sn1 नी बूलना कोई sn2 नी बूलना simple associative dissociative और interchange यह टाइप अलग add हुई है और यह important भी है हमेशा exam में आपको four marks की questions में यह पूछी जाती है अगर आपको question complete full-fledged मिलेगा कि mechanism of substitution reaction तो अब आप तीनों को explain करोगे लेकिन अगर आपको केला compulsory question में interchange mechanism मिलता है तो आपने सिरफ interchange को explain करना है तो सबसे पहला mechanism क्या है dissociative mechanism अभी dissociative mechanism क्या है word clarify कर रहा है कि हमारा जो पहला step होगा वो क्या होगा dissociation होगा in the dissociative mechanism there is a step in which intermediate of reduced coordination number is formed तो आप अपनी language को उसी तरह से modify करते रहोगे आप नहीं बोलोगे कि हमारा coordination number 6 से 5 होगा या आप square planer के case में नहीं बोलोगे कि 4 से 3 होगा you can just say that कि coordination number जो हमारा intermediate का है वो reduce हो जाएगा so that इससे हमें क्या justify हो गया कि metal ligand का bond cleavage हो जाएगा यहां पर MX इसलिए शो कर रहे हूं कि मैंने example में लिया है अगर आप यहां नहीं लेना चाहते तो आप language में लिखो ML metal ligand bond break होगा is fully broken before my bond begins to form तो यहां पर situation क्या होगी कहता है MX bond पहले पूरा completely break होगा फिर my bond नयाब बनेगा तो हमारे पास यहां पर again हमने octahedral के case में जैसे मैंने consider किया mxl5, ml5 और हमारे पास ml5, my का complex बन जाएगा अभी यहां पर आप अपने जो length equation की कैसे बढ़ा सकते हो आप octahedral के हमने example consider कर ली तो आप उसके जो यह mechanism हमने octahedral के case में अलग-अलग study किया थे proper तो आप उस length को यहां पर introduce कर दोगे सारे question को previous video में जब मैंने mechanism of octahedral substitution reaction discuss किया था तो dissociative और associative का portion आप starting बस इस language में करना और उसके बाद आप अपनी वही length octahedral वाली introduce कर सकते हो where L is the inert ligand और हमेशा जब भी आप कोई भी reaction करते हो तो आप अपने जो भी आपके जो system है जो भी आप लेके चल रहो हो reactant उसका हर एक चीज explain किया करो that is L हमने क्यों L को अलग notation दी और X को क्यों दी है क्योंकि L हमारा inert ligand है यानि कि वह system से leave नहीं करेगा और X हमारा क्या है liby ligand यानि कि वह leave करेगा the rate determining step is the slowest elementary reaction the rate of overall reaction depends only on the concentration of original complex तो यहां पर आप slow fast का mention करोगे slow में यह सरफ इसकी concentration पर depend कर रहा है y की concentration पर depend नहीं कर रहा next वैसे ही आप rate लिखोगे rate हमारा concentration पर फिर बाद में बोलोगे कि यह first order जैसा appear हो रहा है तो इसे SN1 mechanism बोल सकते है जिसमें हमारा coordination number intermediate का क्या होगा 5 होगा तो अभी associative में भी similar associative mechanism involves a step in which intermediate is formed with a higher coordination number than the original complex अभी आपने कोई number mention नहीं करना सिरफ यह word भूलना है कि coordination number बढ़ जाएगा the incoming ligand wire directly attacks the original complex and the coordination number intermediate हमारे पास अगर आप 6 का लोगे तो 7 का अधर आप coordination number यहां mention नकरो इन rate determining step तो आपने कोई example consider करना है consider this example तो यहां पर mention करोगे ल क्या है हमारे पास inert ligand X क्या है हमारा लिभाइल ligand Y क्या है हमारा निकलियोफाइल है पहला step है coordination number raise करेगा अभी हमारे पास coordination number यहां से 7 हो गया है तो इसके दो possibility हैं यह octahedral wedge हो सकता है यह pentagon and biopiramidal हो सकता है अगेन आप उस video को फिर से जो part हमने वहां पर discuss किया था इन दोनों mechanism को detailed discussion दी थी और reason भी दिया था कॉंसा stable होगा कॉंसा नहीं होगा तो उसको एक बार से सुनके फिर से यहां पर add कर लेना next है हमारे पास कि आप rate यहां पर हमारे पास दोनों की concentration पर depend कर रहा है तो हमारे rate की value क्या होगी k into ml 5x अभी last में बूलोगे कि यह second order reaction जैसा appear हो रहा है क्योंकि दोनों की concentration पर depend कर रहा है that's why we call it as sn2 यह जो next है यह हमारे पास new है interchange mechanism basically क्या होता है कि आपके पास दोनों interchange mechanism में क्या होता है दोनों complexes जैसे y ने हमें पता था कि y की substitution होने थे x ने leave करना था तो दोनों यह भी dotted जुड़े होते हैं तो जिस तरफ की बात करेंगे जैसे interchange अगे two types का होता है तो उसको highlight करना शुरू कर देंगे उसको और week करना शुरू कर देंगे तो बस यह फरक होता है this mechanism takes place in one step forming a fairly stable intermediate instead the living group and entering league and exchange is a single step तो यहां पर हमारे पास one step forming a fairly stable intermediate यानि कि हमें देखने में ऐसा लगता है कि जैसे sn2 type है कि दोनों जने पहले बार में introduce हो गए तो यहां पर जो activated complex होगा वो इसी form का होगा the interchange mechanism is common for many reaction of octahedral complexes the activated complex has very little or no stabilization energy immediately passes on to product and revert to the reactant केते हैं इसकी इसेल इतनी stability नहीं होती इसके पास दोनों chances होते हैं या तो यह आपिस से reactant की तरफ चला जाए या तो यह आगे की तरफ move कर जाए मतलब जैसे हमने SN1 और SN2 किया था तो हमने कभी भी यह बात नहीं बूली कि उसके बैक जाने के chances हैं हमने क्या बोला कि आगे cleavage हो के नया nucleophile ही बनेगा मतलब नई reaction होगी लेकिन interchange mechanism का यह फरक है कि यहां पर जो intermediate बनता है उसकी stability ना के बरावबर होती है उसकी हमें नहीं पता कि आपकी activation energy अगर ऐसी हुई कि आप मतलब product हमारा कुछ higher energy का हुआ या कुछ भी system situation हुई तो हमारा reaction back भी जा सकता है और forward भी जा सकता है in this mechanism the mx bond begin to break and starts to move away from the metal and m y bond begin to form simultaneously and y moves into the coordination sphere तो आप इसे कैसे समझोगे कि जैसे हमने iron pair mechanism किया था तो उसमें iron pair mechanism में भी हमने ऐसे discuss किया था कि y एकदम से approach नहीं करता coordination sphere में धीरे धीरे से enter करता है तो उसी way में यहां पर भी ऐसे ही है कि y धीरे से coordination sphere की तरफ move कर रहा है और x coordination sphere से दूर जा रहा है तो यह intermediate is quality क्या है लेकिन वहां पर अभी हमने जो SN1 SN2 में किया है वहां पर हमारे पास actual में क्या observe हो रहा है कि वहां पर completely sphere के अंदर x x और y completely sphere के अंदर है तो यह फरक है intermediate में तो हमारे पास यह further two category में divide किया हुआ है एक interchange dissociative एक interchange associative तो उसे मैंने ऐसे notation दिया है dissociative को आप i d बोलोगे उसे i a बोलोगे तो अभी यहां पर क्या है interchange dissociative में the my begin bond begin to form before mx bond is fully broken तो अभी यहां पर क्या है definition क्या कह रही है कि my bond ने पहले बनना शुरू कर दिया अभी mx bond completely तूटा भी नहीं था तो हमारे पास जादा बात किसकी हो रही है कि maximum bond हमारा तूट चुक है वाई तब बनना शुरू है जैसे suppose करो कि हमारे पास reaction में अभी यहां पर मैंने अगर राफ में शो करूं सिरफ आपने intermediate को ध्यान से देखना है उसके भी आफ रेक्शन डिसाइड करनी है interchange dissociative क्या बोल रहा है कि हमारे पास अभी mx almost तूटने वाला था जैसे suppose करो 80% bond हमारा क्लीव हो चुका था लेकिन उससे पहले ही 20% हमारा bond क्या हो गया बनना शुरू हो गया तो यह जादा किसकी तरफ यह जुका हुआ है interchange dissociative की तरफ मतलब तूटना ज्यादा हो चुका है इसका percentage ज्यादा हो गया ना interchange dissociative यह अभी complete तूटा भी नहीं था और इसने बनना शुरू कर दिया और interchange associative में क्या बोलोगे interchange associative में MX bond begins to break before MY bond is fully formed तो अभी क्या situation हो गई कि MY bond अभी हमारे पास कितना बन चुका था almost 80% बन चुका था तभी एकदम से X ने दूर जाना शुरू कर दिया यानि कि X अभी कितने परसंट ही गया है 20% ही गया है तो यहां पर अभी majority proportion किसका है बनने का proportion जादा है तो इसका मतलब इस mechanism को हम क्या बोलेंगे interchange associative right product हमारे पास similar ही रहते हैं क्योंकि substitution reaction at the end perform करनी है बस language में थोड़ा सा tone में फरक है कि इसमें आप हम क्या बोलेंगे कि intermediate भी stable नहीं है वो पीछे की तरफ भी जा सकता है आगे की तरफ भी जा सकता है तो हमारे पास इसमें क्या introduce हुआ है कि coordination sphere से अभी पूरा enter नहीं हुआ य एक्स ने coordination sphere को leave करना शुरू कर दिया है तो coordination sphere introduce होना शुरू हो गया है इंटरचेंज की mechanism में अदर्वाइस SN1 और SN2 में complete था वहां coordination sphere की बात नहीं थी यहां पर थोड़ा सा language में है अदर्वाइस product हमारा same रहेगा बस कभी-कभी थोड़ी से इसमें confusion हो जाती है तो इसके लिए आप यह वहला best तरीक है कि आपने इसे ऐसे ही याद रखो कि 80 परसंट यह 20 परसंट तो जिसकी ज्यादा contribution होगी उसी आप से mechanism को नेम दे दो है that's all about this topic thank you so much